नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट दोस्त आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने भी कैश बस लोन एप्लीकेशन के माध्यम से लोन लिया है और आप उसका भुगतान करने में प्रेजेंट टाइम में असमर्थ हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं क्या ये एप्लीकेशन एक लीगल एप्लीकेशन है, अगर आपके साथ में ये उत्पीड़न कर रही है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या पूरा प्रोटोकॉल फॉलो करना चाहिए, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और गाइस, अगर आप इस वीडियो को हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं, कृपया करके आप हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस करें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और गाइस, अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, कृपया करके आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक करें। दोस्तों, जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं, प्ले स्टोर पर बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन है जो कि पूरे तरीके से ऑथराइज नहीं है, बट आप पूरी तरीके से जांच नहीं कर पाते हैं कि आखिर कौन सी एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर जो है वो ऑथराइज है या नहीं है। तो आप हम यूट्यूबर्स को कांटेक्ट करते हैं, आप हमसे जानते हैं कि आखिर कौन सी कंपनी रजिस्टर्ड है या नहीं है, आपको क्या करना चाहिए, पूरा प्रोसेस हम आपको अपनी वीडियोस के माध्यम से बता देते हैं। तो दोस्तों, कैश बस को लेकर के मेरे पास में आप लोग की बहुत ज़्यादा ईमेल्स आ रही थी कई दिनों से कि सर हमने इससे लोन लिया है और बहुत ज़्यादा दिक्कतों का हमें सामना करना पड़ रहा है, आखिर हम करें तो करें क्या, हम पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, हमारे साथ में बेहद ही उत्पीड़न किया जा रहा है, हमें डराया जा रहा है, हमें धमकाया जा रहा है, किसी प्रकार का हमें कोई ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा है। कुछ लोग कहते हैं ये जो N B F C registered application है, कुछ लोग कहते हैं ये N B F C registered application नहीं है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, जब मैंने अपने स्तर से इसकी सारी जांच की, सारी चीज़ों को मैंने देखा, तो देखिए ये जो एप्लीकेशन है, मुझे जो जानकारी मिली इसकी, ये एप्लीकेशन अपने आप को शो कर रही है अपने अबाउट सेक्शन में कि ये जो है ये एक रजिस्टर्ड एनबीएफसी के द्वारा आती है, जिसका नाम है वेलफिन सर्विसेज लिमिटेड करके इसका नाम है एनबीएफसी का। ठीक है, अब हमने जब चेक किया कि भाई ये जो एनबीएफसी है वाकई में ही उपलब्ध है या नहीं है, रजिस्टर्ड है या नहीं है, चालू भी है या नहीं है करंट स्थिति में देखा जाए तो, तो देखिए हमें जानकारी मिली ये जो एनबीएफसी है प्रेजेंट टाइम में एक्टिव है, किसी प्रकार का कोई भी इशू नहीं है। जो एनबीएफसी है पूरे तरीके से एक्टिव है और ये ऐसा नहीं है कि ये कोई मतलब अनरजिस्टर्ड है, एनबीएफसी पूरे तरीके से ये वर्किंग में है। ठीक है, अगर आप इस एनबीएफसी के आरओसी की बात करेंगे तो प्रेजेंट टाइम में जो भी आरओसी वगैरह यहाँ पे शो कर रहा है इसका, वो शो कर रहा है यहाँ पर अहमदाबाद, यानी कि अहमदाबाद से ये जो एनबीएफसी है रजिस्टर्ड है। आपको मैं क्लियरली बता देता हूँ। ठीक है, और गाइज आपको ये जान करके बेहद ही दुख होगा, अगर ये जो एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होती हैं ये भी ऐसा काम करती हैं तो आप मतलब एक तरीके से कहते हैं ना, टेंशन हो ही जाती है कि भाई इनको पूरे तरीके से आरबीआई ने परमिशन दी है लोन प्रदान कराने की, लेकिन इनके द्वारा जो छोटे-छोटे ये जो लोन एप्लीकेशन चलाए जा रहे हैं, ये लोगों को पूरे तरीके से प्रताड़ित कर रहे हैं, ये लोगों को डरा रहे हैं। गाइस ये एक पब्लिक कंपनी है, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर क्लियरली मेंशन है, ठीक है, ये आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे सारी चीज़ों को। तो गाइज ये बता दूं मैं आपको, ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई नई एनबीएफसी है, ये नई कंपनी बनी है, ये काफ़ी सालों पुरानी कंपनी है। ये आपको बता दूं मैं, ये जो कंपनी है जो भी स्टार्ट की गई थी, ये 14 दिसंबर उन्नीस सौ पिचानवे में स्टार्ट की थी, यानी कि जब तो हमारा जन्म भी नहीं था जब ये कंपनी आई थी, ठीक है, आप ये देख लीजिएगा। अब गाइज आपको क्या करना है, जो आपके प्रॉपर तरीके से मान सम्मान को चोट पहुंचाई जा रही है। देखिए सबसे पहले आप इस कंपनी की जो MAIL ID वगैरह जो है उसको पूरे तरीके से फाइंड करें, मतलब जो cashbus है उसको आप एक मेल करें पूरे अच्छे तरीके से कि देखिए हमने आपसे इतने रुपए का लोन लिया है और प्रेजेंट टाइम में हम आपका पैसा देने में असमर्थ हैं, ठीक है, हम आपका पैसा नहीं दे सकते, हमें किस कुछ ही टाइम दीजिए आप, ठीक है। मेल में एक अच्छे तरीके से आप टाइप करें, ठीक है। फिर आप वेट करें 24 टू 72 आवर्स का, ठीक है। जैसे ही आप 24 से बहत्तर घंटे का वेट करेंगे तो गाइज उसके बाद में अगर आपको कोई रिस्पॉन्स मिल जाता है cashbus के द्वारा तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज किसी प्रकार का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, फिर आप इसकी जो एनबीएफसी है उसको पूरे तरीके से मेल करें कि भाई देखिए इस प्रकार का इशू हमारे साथ में हुआ है और ये जो आपका पूरे तरीके से नाम हमें बता रही है एप्लीकेशन, क्या ये आपके थ्रू आती है। पूरे तरीके से एक अच्छा ईमेल ड्रॉप करें कि हमने इनको अच्छे तरीके से मेल भी किया है, सारी चीज़ें हमने पूछी हैं, बट इनकी तरफ से किसी प्रकार का कोई भी जवाब हमें नहीं मिला। उस मेल में ये सारी चीज़ें आप मेंशन कर दें। गाइस फिर आप वेट करें थर्टी डेज का, ठीक है। अगर थर्टी डेज के अंदर अंदर एनबीएफसी आपको रिप्लाई कर देती है तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपकी समस्या का समाधान कर देती है, ठीक है, तो अच्छी बात है, कोई परेशानी वाली आपको मतलब टेंशन वाली बात ही नहीं है फिर तो, ठीक है। अगर एनबीएफसी किसी प्रकार का आपको समाधान नहीं करती है तो गाइज आपको आरबीआई के एक पोर्टल पे जाना है। जैसे आप आरबीआई के पोर्टल पे जाएंगे, यहाँ पर आपको अपनी एक कंप्लेंट लॉन्च करनी है अच्छे तरीके से, ठीक है। कंप्लेंट में ये सारी चीजें मेंशन करनी है कि आपने एनबीएफसी को भी कांटेक्ट किया और आपने पूरे तरीके से बताया ये सारी चीजें हैं, लेकिन आपको किसी प्रकार की कोई भी सहूलियत नहीं मिली, अच्छे तरीके से आप मेंशन कर देंगे, राइट। तो गाइज आरबीआई के द्वारा आपको पूरे तरीके से रिवर्ट दे दिया जाएगा और आपकी समस्या है उसका समाधान कर दिया जाएगा। अब गाइज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इनसे प्रताड़ित हैं, इनको डराया गया है, इनको धमकाया गया है, इनके मान सम्मान को चोटिल किया गया है, ठीक है। वह क्या करें, देखिए उनके लिए तो सबसे अच्छा ऑप्शन है, जो भी आपके पास में रिकॉर्डिंग है वो आप पूरे तरीके से cashbus को भी दें, वो पूरे तरीके से आप जो इनकी एनबीएफसी है उसको भी दें, ठीक। अगर एनबीएफसी या cashbus किसी प्रकार का हेल्प ना करे तो गाइस सारी चीज़ों को लेकर के आप कंज्यूमर फोरम में जाइए और इनके खिलाफ आप केस फाइल कर दीजिएगा, क्योंकि कंपनी पूरे तरीके से रजिस्टर्ड है। अगर कंपनी ने गलत कार्य किया है उसे 100% सजा मिलेगी और पूरे तरीके से किसी प्रकार की आपकी मानहानि हुई है तो उसका आपको कंपनसेशन भी मिलेगा। देखिए दोस्तों, cashbus का अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं प्रेजेंट टाइम में आपको क्या-क्या लॉस हो सकते हैं, आपको ये भी जानना बहुत जरूरी है। लॉस सिर्फ इतना होगा, आपका जो सिविल है पूरे तरीके से ये लोग इंपैक्ट करते हैं, ठीक। सिर्फ और सिर्फ इतना लॉस होगा, ना तो आपके घर पे किसी प्रकार की कोई पुलिस आएगी, ना ही किसी प्रकार की आपको कोई भी मतलब लीगल एक्शन से गुजरना होगा, जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है पिछले 2-3 सालों का, ठीक है। ये मैं आपको स्पष्ट रूप से क्लियर कर देता हूँ। गाइज आपको मैं इन सब की जो मेल आईडीज हैं वो अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे कि आपको आसानी होगी इन सब तक पहुंचने में, ठीक है। और गाइज अगर आपको आरबीआई के पोर्टल पर कंप्लेंट करने में किसी प्रकार की समस्या आ रही है, आप खुद से कंप्लेंट नहीं कर सकते, तो आरबीआई के द्वारा एक हेल्पलाइन नंबर चलाया गया है वन ट्रिपल फोर एट, आप वहां पर भी शिकायत कर सकते हैं। लेकिन शर्त यही होगी कि आपको सबसे पहले जो मैंने बताया है वो कार्य करने होंगे, तभी जाकर के आपको हेल्प मिल पाएगी, ठीक। अगर गाइज आप सोचते हो कि हम जो कंप्लेंट कर देंगे एप्लीकेशन बंद हो जाएगी, एप्लीकेशन का पूरे तरीके से खात्मा हो जाएगा, एप्लीकेशन का हमें पैसा नहीं देना पड़ेगा, देखिए आप गलतफहमी का शिकार हैं। मैं आपको स्पष्ट रूप से क्लियर कर देता हूं ये बात, ठीक है। जब तक आप पूरे तरीके से एक प्रोसेस फॉलो नहीं करेंगे, जब तक आप इनको कोर्ट तक नहीं लेकर के जाएंगे, इन पर किसी प्रकार का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, राइट, ठीक है ना दोस्तों। देखिए गाइज हम क्या हैं, हम आपको अवेयर करते हैं, जागरूक करते हैं और आपके समक्ष संपूर्ण जानकारी हम ला करके रख देते हैं। हम कोशिश करते हैं कि आपको बेहतर से बेहतर जानकारी दी जाए और किसी प्रकार का आपके साथ में भविष्य में इश्यू क्रिएट ना हो। हमारी निरंतर यही कोशिश रहती है, ठीक है दोस्तों। गाइज उम्मीद करता हूं आपको अच्छे तरीके से मेरी जो वीडियो है ये समझ में आ गई होगी। क्या ये एप्लीकेशन आरबीआई रजिस्टर्ड है, क्या ये एप्लीकेशन आरबीआई रजिस्टर्ड नहीं है, क्या ये लीगल है या नहीं है, आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा है आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, वीडियो अच्छा नहीं लगा है आप वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं। आपको किसी प्रकार की और जानकारी चाहिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको पूरे तरीके से हेल्प करने का पूरा प्रयास करूंगा। और गाइस किसी भी व्यक्ति को डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। देखिए आपने लोन लिया है, आप उसका भुगतान भी करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कोई कंपनी आपकी इज्जत को तार-तार करे, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कोई कंपनी आपको पूरे तरीके से परेशान करे। तो अगर आप चाहते हैं इन कंपनी का खेल खत्म हो जाए, cashbus का खेल खत्म हो जाए, cashbus बंद हो जाए, बंद होना तो देखिए मुझे नहीं लगता अभी प्रेजेंट टाइम में स्थिति को देखते हुए पॉसिबल है, आगे जो भी होगा देखा जाएगा, लेकिन हमें अपना कर्तव्य करते रहना चाहिए। हम अगर अपने माइंड के अंदर एक नेगेटिव सोच बना करके बैठ जाएंगे कि ऐसा नहीं होगा, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए।
कुछ लोगों के मेरे पास में कुछ इस प्रकार के ईमेल्स भी आए जिन्होंने कहा, सर आपने कहा था कि आ, आप थाने में जाइए, ऐसा करिए वैसा करिए, लेकिन थाने में जाना कैसे पॉसिबल है, ये है वो है, फलानी बातें ढिकनी बातें। लेकिन मैं आपको बता दूं ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपनी लड़ाई स्वयं लड़ना चाहते हैं तो ये आपको ही करना पड़ेगा। देखिए पुलिस वाला कोई ऐसा नहीं कि आपको खा जाएगा या आपको ये कर देगा। जब तक आपके पास में प्रॉपर तरीके से एविडेंस हैं, आप अपनी जगह पे सही हैं, तो आप डेफिनेटली जाइए जाइए, ठीक है। देखिए अगर मैं अपनी बात करूं, अगर मुझे किसी प्रकार का इशू क्रिएट होता है तो मैं सिंपली वे में अपनी कंप्लेंट भी दर्ज कराता हूं और उस पर एक एक्शन भी पूरे तरीके से मैं लिवाता हूं, ठीक है। ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बाकी जब मैं आपको पूरे तरीके से सजेशन दे रहा हूं, बता रहा हूं, तो मैं आपको उसका तोड़ भी बताऊंगा। अगर कोई थाने में आपकी शिकायत ना सुने, किसी प्रकार का कोई इशू हो, आप मेल करो, उसका तोड़ भी है मेरे पास में। अरे भाई जब एक बात बताओ, जब हम पूरे तरीके से आपसे कह रहे हैं कि भाई आप गाड़ी पे बैठो, ड्राइविंग हम आपको सिखाएंगे, क्या दिक्कत है? कम से कम आप इतनी हिम्मत तो करो, अपने अंदर इतनी क्षमता तो लेकर के आओ। मेरे दोस्त आपको सब कुछ खुद करना पड़ता है, आप लाचार मत बनिए, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मत मारिए कि दूसरे के सहारे चलना है आपको, आपको खुद चलना है, आप खुद आगे बढ़ेंगे। वीडियो अच्छा लगा है लाइक शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much, bye bye friends, take care, जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलूंगा किसी और वीडियो में।